हेलो माय फ्रेंड्स, आप सभी का अपने चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो बिल्कुल जैसा फ्रेंड्स, बिल्कुल दिसंबर का एंड चल रहा है और मैंने अपने नीचे वाले टेरेस का आपको दिया नहीं है ओवरव्यू। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो हमारा ओवरव्यू पे होने वाला है और इससे पहले जो मैंने ऊपर वाले टेरेस का ओवरव्यू दिया है, आप लोग ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया है और काफ़ी अच्छा रिस्पांस मिला। मेरी मेहनत बिल्कुल आ, वो वो हो जाती है, मैं क्या बोलूँ, क्या सेंटेंस होगा उसके लिए मुझे तो समझ में भी नहीं आता। मतलब बिल्कुल मेरी मेहनत सार्थक हो जाती है जब आप लोग को वो पसंद आ जाता है और मेरे फ्लावर्स bloom करते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत thanks. तो चलिए आज इस वाले भी टेरेस को देख लेते हैं कि यहाँ पे कौन-कौन से फ्लावर्स ने bloom किए हैं हमारे 2020 के जाते जाते। और आशा करती हूँ जैसा हमारा 2020 निकला है ऐसा तो बिल्कुल भी ना हो हमारा 2021, और बिल्कुल बहुत ही अच्छे से हमारा जैसे पहले लाइफ चलती थी 2020 के पहले वैसे ही हमारा आ, ये लाइफ हो जाए। तो मैं आपको एक चीज़ और दिखा दूँ, आपको सामने कुछ मतलब हमेशा ही दिखता था एक बिल्डिंग जो कि मेरी ही बिल्डिंग थी, वो अब मैं तुड़वा रही हूँ क्योंकि फ्रेंड्स जब भी हमारे यहाँ अर्थक्वेक आया था, जब 2015 या हाँ 2015 में जब आया था तो उस बिल्डिंग को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। इसकी वजह से मुझे आ, वो हटवा के मतलब पूरा ही बिल्डिंग मैं गिरवा रही हूँ, आपको दिख रहा है मैं पूरा बिल्डिंग गिरवा के फिर से आ, बनवा रही हूँ, जिससे कि कभी इन केस फ्यूचर में कभी ऐसा अर्थक्वेक आए तो हमारी बिल्डिंग को कोई नुकसान ना हो। तो आपको दिख रहा होगा, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ सादा क्यों हुआ है, एकदम सिंपल सा। तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपने gardenoverview को। तो एंट्रेंस पॉइंट से मैंने शुरू किया है, तो यहाँ पे देखिए मेरे रखे हैं फ्लेमिंगो बर्ड और साथ में ही नीचे में रखे हैं ये वाइट वाले मैरीगोल्ड हैं और ये एक मेरी बड़ी वैरायटी की मैरीगोल्ड हैं। ये देखिए अब इसमें बर्ड्स आ चुके हैं और इसी के साथ में इधर लगे हुए हैं देखिए सारे मैरीगोल्ड, ये देखिए इधर मैरीगोल्ड लगे हुए हैं और ये लगे हुए हैं क्रिजैंथेमम। तो आपने देखा है कि मेरा जो ऊपर वाला क्रिजैंथेमम है सभी bloom कर चुके हैं, पर इनमें अभी बडिंग भी स्टार्ट नहीं है। कुछ लोगों के कमेंट्स आ रहे हैं मुझे कि मैम मेरे में तो अभी बडिंग ही स्टार्ट नहीं हुई है, तो चिंता नहीं करें फ्रेंड्स, आ जाएगी। तो मैंने तो इनको रोक के रखा था, मैंने ऊपर वाले टेरेस पे मेरे यहाँ लाइटिंग की व्यवस्था नहीं थी और इस वाले टेरेस पे मैं हमेशा ही रात में लाइट जला देती थी। मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके की लाइटें मैंने लगवा रखी हैं। तो जब भी ये क्रिजैंथेमम को रात में जब रोशनी नहीं मिलती है तभी ये बडिंग स्टार्ट करते हैं और मैं इनको रोशनी दे देती थी, इस वजह से इन्होंने भी अपनी बडिंग रोक के रखी है। तो मैं जल्द ही अब, जैसे कि मैंने तो इसको लगभग एक महीना पहले, मतलब ये काम आपको 15 नवंबर के पहले पहले तक करना होता है और मैंने तब तक छोड़ दिया है। तो अब इसमें धीरे धीरे से कोई कोई प्लांट्स में बडिंग स्टार्ट हो गई है और इसी के साथ में देखिए bloom हो रहे हैं हमारे डॉग फ्लावर।
ये देखिए काफ़ी अलग अलग कलर में। और गुड़हल तो बिल्कुल सुनसान से ही पड़े हुए हैं, कुछ कुछ ब्लूम करते हैं। तो ये देखिए मेरे सारे क्रिसैंथेमम इधर भी रखे हुए हैं। आ, मैं बिल्कुल क्रॉस एंड करी हूँ कि जो भी मेरे पास कटिंग लास्ट ईयर जो प्लांट्स थे उनकी कटिंग ज़रूर हो मेरे पास में। तो जो यहाँ पे आप प्लांट देख रहे हैं ये सारे मेरे जो हैं डबल पेटल वाले पिटूनिया की सीडलिंग जो थी वो लगा के रखी है, जिससे कि जब क्रिसैंथेमम ख़त्म होंगे, जो पॉट मेरे खाली होंगे उन्हीं में मैं इनको ट्रांसप्लांट कर दूँगी। तो इस तरीके से मेरा ये एरिया कंप्लीट हो रहा है। देखिए बहुत सारे गुड़हल में अभी भी बडिंग हो रही है, पर बहुत अच्छे फ्लावर नहीं आ रहे हैं। तो ये देखिए, और सब में वैसे मैरीगोल्ड, बस मुझे इंतज़ार है अपने मैरीगोल्ड के ब्लूम होने का, क्योंकि बहुत ही अच्छे से इनमें बडिंग स्टार्ट हो चुकी है। काफ़ी अच्छे से फ्लावर्स भी ब्लूम होने वाले हैं। और यहाँ पे सारे रखे हुए हैं मेरे पिटूनिया। ये देखिए पिटूनिया इम्पेशंस इस तरीके से ये रखे हुए हैं, जो अब बस ब्लूम ही कर रहे हैं। और इधर भी ये गुड़हल का ही कलेक्शन है। यहाँ पे भी मेरी सिंगल वो डबल पेटल वाली पिटूनिया की जो सीडलिंग थी वही लगा के रखी है। और मैंने ऑर्नामेंटल लिली की बात की थी तो मैं आपको दिखा देती हूँ ऑर्नामेंटल लिली। तो ये देखिए ये है ऑर्नामेंटल लिली। जब भी ब्लूम करेगा तो मैं आपको ज़रूर शो करूँगी। मैंने ये फोर बल्ब्स जो हैं लिए थे और ये देखिए फोर बल्ब्स जो हैं मैंने ग्रो किए हैं। तो देखते हैं इसका फ्लावर आपके साथ में भी मैं शेयर करूँगी। और इधर वही सारे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये स्नो बुश है और अभी तक इसमें वो फ्लावरिंग नहीं हुई, ये बिल्कुल वाइट हो जाता है, इसी से इसको स्नो बुश कहते हैं। ये बिल्कुल वाइट हो जाता है, बिल्कुल जैसे लगता है कि बर्फ़ पड़ी हुई है। और इधर ये हमारा अजेलिया, और ये देखिए अजेलिया हैं जो बहुत अच्छे से ब्लूम करें। और ये इम्पेशंस हैं जो मेरे की साइकिल प्लांटर में लगे हुए हैं। और यहाँ पर देखिए पिटूनिया सारे ही लाइन से ब्लूम करने लगे हैं। आज बहुत अच्छी धूप निकली है, जबकि अभी साढ़े आठ ही हो रहे हैं, एट थर्टी हो रहे हैं और मॉर्निंग में बहुत ही अच्छी आज धूप निकल के आई है। और ये देखिए सारे इम्पेशंस हैं, ये देखिए सारे ने गमले भर लिए हैं, कुछ को भरने बाकी हैं। और नीचे में भी मेरे इम्पेशंस हैं। और ये देखिए ये पिटूनिया फिर से, ये देखिए कुछ ने तो बहुत अच्छे से गमले भरे हुए हैं। ये तो इस तरीके से। और ये जो आप ये वाला जो देख रहे हैं पॉट, इन सब में लगे हुए हैं। मैंने कैला लिली है जो कि कुछ ग्रोथ कर चुके हैं, कुछ बिल्कुल स्प्राउटिंग पे हैं, अभी उनमें ग्रोथ नहीं है। ऊपर एक्जोरा है जिसमें सेल्फ सीडलिंग हुई है पिटूनिया की। और इधर देखिए ये नेस्टेरियम कितने अच्छे लग रहे हैं, सब में बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग हुई है, हैवी फ्लावरिंग हो रही है इस समय नेस्टेरियम में। और मैं अभी आपको सेंटर गार्डन दिखा देती हूँ। सेंटर गार्डन में अभी मैंने कुछ चेंजेस नहीं किए हैं, लेकिन न्यू ईयर पे बिल्कुल ये सब चेंज होने वाले हैं। और ये सारे वे हमारे मैरीगोल्ड, इम्पेशन, विन का यही सारा कुछ है हमारा इस समय यहाँ पर। ये देखिए इस तरीके से हैं ये हमारे।
और ये अब जो फ्लावर bloom कर रहे हैं, ये सारे एफ़ टू वेराइटी bloom कर रहे हैं, क्योंकि जो भी बड़े फ्लावर्स थे वो तो कट चुके हैं। अब ये सेकंड बैच इनका आ रहा है फ्लावरिंग का। और इसी के साथ में देखिए यहाँ पर लगे हुए हैं, देखिए फिर से मेरे क्रिजैंथमम लगे हैं। ये देख रहे हैं सारे क्रिजैंथमम, वर्बीना, कार्नेशन। और मेरे पास लास्ट ईयर में ये देखिए बेरा के प्लांट थे, पर एक ही मेरे पास अब बच पाया है। और इसके बाद में देखिए ये डैंथस, और इधर आऊँ तो ये देखिए ये सारे लगे हुए हैं मेरे कैलेंडुला। और ये रोज़ का कलेक्शन जिसमें फिर से फ्लावरिंग काफ़ी अच्छे से हो रही है। तो रोज़ तो आपने देखा ही हुआ है, सब bloom ही कर रहे हैं। और मैं आपको दिखाऊं जो मैंने लगभग ये Sunday छोड़ के जो लास्ट Sunday था उस पर मैंने आपको ये फ्लावर दिखाया था। ये देखिए कितना लॉन्ग लास्टिंग है, अभी भी ये स्टे किया हुआ है हमारा डबल डिलाइट। और ये देखिए सेल्फ सीडलिंग से नेस्टेरियम बहुत जगह अपने आप ही जो है जर्मिनेट हो गए हैं। और इसकी लीफ आप देखिए बिल्कुल लोटस के जैसे लग रही है, देख रहे हैं कितनी बड़ी बड़ी सी लीव्स इसमें प्रोड्यूस हुई हैं। ये सेल्फ सीडलिंग है, लास्ट ईयर वाले कहीं सीड्स गिरे होंगे क्योंकि यहीं पर मेरे लास्ट ईयर में भी सीड्स लगे थे। और ये पिंक रोजेस भी bloom हुए हैं। और इधर देखिए ये है आइस प्लांट, ये देख रहे हैं आप आइस प्लांट है, बिल्कुल ब्लूमिंग का मुझे इसमें भी इंतज़ार है। और जो इस तरीके के आप प्लांटर्स देख रहे हैं, इसमें डबल पेटल वाली पिटूनिया मैंने लगाई हैं। और अगेन ये मेरा ट्रे गार्डन है जो कि सेकुलेंट्स का, ये मैं आपको अलग एक सेपरेट video में दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे भी मेरी पिटूनिया ही रखी है। और ये मेरा जेट प्लांट का बोनसाई मैं जो बना रही हूँ ये वो है। और इस समय बहुत अच्छे से bloom हो रहे हैं मेरे सारे एशियाटिक लिली। तो ये देखिए एशियाटिक लिली येलो ऑरेंज, और यहाँ पे भी ऑरेंज, और इधर में देखिए रेड ऑरेंज वाइट सारे ही bloom कर रहे हैं, बहुत ही सुंदर लग रहे हैं इस टाइम ये। और ये नीचे में अगर मैं आऊँ तो फिर से वही मेरे जो है क्रिजैंथमम लगे हुए हैं, कुछ साल्विया लगे हैं। और इधर में फिर से हमारे क्रिजैंथमम, चारों तरफ आपको क्रिजैंथमम ही नज़र आने वाला है। और हाँ, आगे में देखिए ये लगे हुए हैं हमारे मैरीगोल्ड। ये मैरीगोल्ड जो है अब इसका साइज़ क्या निकल के आता है मैं आपके साथ में उसका एक्सपीरियंस आपके साथ में शेयर करूँगी, क्योंकि ये एफ वन वेराइटी गोविंद भाई के सीड हैं ये वाले। और ये देखिए ये हमारे जीरेनियम जो काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स वैरायटी के आए हैं मेरे पास इस बार। इसी के साथ में ऐसा हुआ है कि ये अलग अलग आए हैं, नहीं तो सीड्स लो तो यही होता है कि सारे के सारे सब एक जैसे निकल जाते हैं। तो ये एरिया मेरा कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो रहा है, ये देखिए। और बहुत अच्छी सी ग्रोथ जो है हमारे ब्रह्म कमल में भी है। मैं आपको एक प्लांट दिखाती हूँ, मुझे इसका नाम जो है लगभग ये दो साल से मैं ट्रेन कर रही हूँ एज अ बोनसाई, पर मुझे इसका नाम नहीं पता चल पा रहा है। अगर आप में से किसी को पता है तो ये देख लीजिए, अगर आप में से किसी को पता है इसका नाम तो ज़रूर मुझे बताइए, क्योंकि मैं इसका नाम खोज रही हूँ पर मुझे इसका नाम पता नहीं चल पा रहा है। मैं इसे एक बोनसाई बनाने के लिए लेकर आई थी, मुझे बहुत ही अच्छा लगा था नर्सरी में इसकी शाइनी शाइनी सी लीफ और टीनी लीव्स।
तो बिल्कुल अगर आपको पता है तो आप मुझे ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जितनी भी सीडलिंग्स मेरी पेंजी की बची थी उन सबको देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया। अभी भी मेरे पास सीडलिंग्स कुछ बची हुई हैं। तो ये देखिए, ये December_month का लास्ट वीडियो है, बिल्कुल 2020 का लास्ट वीडियो। और आशा करती हूँ 2021 हम सभी के लिए बहुत ही अच्छा होगा। और इसी आशा के साथ में मैं अपने वीडियो को कर रही हूँ एंड। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में नए साल पे मैं फिर से मिलती हूँ आपके साथ में। Okay my friends, bye bye, happy gardening and be safe.